हेलो गाइस, आप सबको PRITI का प्यार भरा नमस्कार। आज हम पुरानी जींस पैंट है उसका उपयोग करेंगे, जो नी नी रहती है वहाँ पे हिल पे और बीच में से फट जाती है और बीच का हिस्सा अच्छा रहता है, तो हम आज वही उपयोग करेंगे। तो ये देखिए, ये सीधी साइड है, नीचे की साइड मैंने जो रखी वो, और ऊपर की थोड़ी क्रॉस है। तो जिधर से फटा हुआ है उसे पहले मैं काट लूँगी और इतना हिस्सा कट कर लूँगी, जिसका मेज़रमेंट है 8.5 इंच बाय 23 इंच। ये हमें स्ट्रेट ही कट करना है, क्रॉस रहेगा वो निकाल देना है। 8.5 इंच बाय 23 इंच का एक रिक्टेंगल पीस कट करेंगे और अभी इसका दूसरा पैर ले लेंगे, उसे नीचे की साइड जो फटा हुआ है वो भी हम काट लेंगे। इस तरह से ये काट लिया। अभी जो सीधी साइड है उसे हमारी तरफ रखेंगे और यहाँ से हम सेवन इंच का अंदर की साइड ऐसे मेज़रमेंट लेंगे और ऊपर भी सेवन इंच का लंबी लाइन बना लेंगे, माप लेके लंबी लाइन बना लेंगे ऐसे। और नीचे की साइड से जहाँ फोल्ड किया हुआ है वहाँ से हमें सिक्स इंच ऐसे मेज़रमेंट लेना है और पूरी सीधी लाइन बना लेनी है और ऐसा एक स्क्वायर कट कर लेना है। नीचे जॉइंट ही रखना है, इसे हमें खोलना नहीं है, ये जॉइंट ही रहेगा। एक हिस्सा पहले हमने कट किया, ये दूसरा, अभी हम यहाँ पे तीसरा हिस्सा कट करेंगे। तो जो हमारा साइड का ख़राब है वो सब हमें निकाल देना है। ये देखिए, ये सिलाई भी मैंने निकाल दी और स्ट्रेट कट कर लिया। अभी पहले हमने 23 इंच का नाप लिया है, तो ये पट्टी भी हम 23 इंच की ही कट करेंगे। 23 इंच बाय 4 इंच की हमें एक लंबी स्ट्रिप निकाल लेनी है। यहाँ पे क्रॉस नहीं होना चाहिए, सीधी ही पट्टी हमें निकालनी है इस तरह से। अभी इसे भी हम काट लेंगे। तो टोटल हमने यहाँ पे ऐसे तीन हिस्से कट किए हैं और बाकी की जो पैंट का हिस्सा बचा है उसमें से हम बेल्ट निकाल लेंगे। अभी इन तीनों में मैंने अस्तर डाल के इसे जोड़ लिया है। अगर आपको अस्तर नहीं लगाना है तो आप ऐसे भी स्टिच करके रेडी कर सकते हैं। मैंने इसलिए लगाया है कि ये टिकता अच्छा है अस्तर लगाए तो। अभी मैंने 23 इंच की जिप ले ली और ये दो हिस्सों में मैं 23 इंच की जिप लगा दूँगी बीच में और फिर इसे उल्टा करके इसके ऊपर टॉप स्टिच कर लूँगी। पहले स्टिच किया और फिर इसके उल्टा करके टॉप स्टिच कर लिया और जिप अटैच कर ली। अभी दोनों साइड एक एक रनर में ऐड कर लूँगी। दोनों साइड रनर ऐड हो गए। अभी इसे बीच में से ऐसे फोल्ड करूँगी और सेंटर का मार्क कर लूँगी। इधर दोनों साइड हमें सेंटर का मार्क कर लेना है। और इसी तरह जो हमने तीसरा हिस्सा कट किया था उसे भी हम बीच में से ऐसे फोल्ड करेंगे। सेवन इंच है वहाँ से हमें ऐसे फोल्ड करना है और उधर भी हमें सेंटर का मार्क कर लेना है। ऊपर नीचे दोनों साइड सेंटर का मार्क करना है। सेवन इंच है वहाँ से फोल्ड करना है। अभी ये पीस इसके ऊपर उल्टा रखेंगे और यहाँ स्टिच कर लेंगे। ये देखिए ये स्टिच हो गया। अभी जिप वाला पार्ट है वो ऊपर की साइड आए, ऐसा रखेंगे और उसके ऊपर टॉप स्टिच कर लेंगे। अभी दूसरी साइड ऐसे ही स्टिच कर लेंगे, ये हिस्सा ऐसे पूरा गोल गोल बना लेंगे और स्टिच हो जाने के बाद नीचे का हिस्सा है थोड़ा इस साइड कर लेंगे और यहाँ पे इस तरह से करके टॉप स्टिच कर लेंगे। बीच का हिस्सा साइड में कर लेना है वो, ताकि सिलाई में ना आ जाए। अभी ये देखिए गोल गोल हो गया। अभी दोनों का सेंटर हमें मैच करना है। जो पहले जिप वाला पार्ट में सेंटर किया था और जो सेवन इंच का पार्ट में हमने किया था ना, वो दोनों सेंटर हमें मैच कर लेना है। इस तरह से फिर पिनअप कर लेंगे और यहाँ पे कॉर्नर पे हम कटिंग करेंगे। तो जो फोल्ड किया हुआ है वहाँ से हमें दो इंच लेना है और जो खुला पार्ट है वहाँ से हमें टू इंच पे मार्क कर लेना है। जो फोल्ड किया है वहाँ से टू इंच और जो खुला है वहाँ से हमें टू पॉइंट फाइव इंच लेना है, क्योंकि जब हम सिलाई करते हैं तब वो दो इंच का ही हो जाता है। तो हमें चारों साइड ये ध्यान रख के लेना है, टू और टू पॉइंट फाइव इंच खुला है वहाँ पे टू पॉइंट फाइव इंच का नाप लेके स्क्वायर कट करना है। ये देखिए ऐसा हमारा कट होके दिखेगा। अभी ये उल्टा ही रखना है और हमें दोनों साइड स्टिच कर लेना है। स्टिच हो गया। अभी यहाँ पे मैं इसे कवर कर लूँगी। तो ये बैग आता है ना नॉन वून का, उसकी मैंने स्ट्रिप कट की और दोनों साइड में इसे लगा दूँगी और इसे कवर कर लूँगी। अभी यहाँ पे जिप के साइड जो ऊपर का साइड का हिस्सा है वहाँ पे जो जोड़ है, जॉइंट है, वहाँ पे हमें इस तरह से मार्क कर लेना है और वहाँ पे हम बेल्ट अटैच करेंगे। तो बेल्ट के लिए मैंने जो जीन्स का साइड में से कपड़ा बचा था उसमें से ही कट कर लिया है three point five inch by forty nine inch. आप अपनी हाइट के हिसाब से ये बेल्ट की लंबाई है ना वो कर सकते हैं। अभी इसे बीच में से डबल फोल्ड करेंगे और पूरे में ऐसे सिलाई करके इसे रेडी कर लेंगे। ये रेडी हो गया। अभी जिप है ना हम ओपन कर लेंगे और जो हमें मार्क किया था ऊपर की साइड यहाँ पे, वहाँ पे इसे ऐसे रखना है, अंदर की साइड रखेंगे और इधर स्टिच कर लेंगे। दोनों साइड हमें ऐसे ही स्टिच कर लेना है, बीच में फोल्ड ना हो जाए इसका ध्यान रख के हमें बेल्ट लगाना है। इस तरह से पूरा एक सीधी तरह सीधा आए इस तरह से हमें बेल्ट लगा देना है। बेल्ट लगा दिया। अभी इसे जिप को वापस बंद कर लेंगे और यहाँ पे इस तरह से पकड़ेंगे और स्टिच करते जाएँगे और इसके साथ साथ कवर भी कर लेंगे। चारों साइड हमें इसी तरह से पकड़ना है और स्टिच कर लेना है। 2.5 इंच बाय 2 इंच का हमने स्क्वायर कट किया है तो ये बराबर आएगा। 2 बाय 2 इंच का हम करते हैं ना तो थोड़ा टेढ़ा मेढ़ा हो जाता है, इसके लिए आधा इंच का डिफरेंस रखना जरूरी है। चारों साइड सिलाई करके रेडी हो गया। अभी इसे कर लिया मैंने सीधा, तो ये इस तरह से दिखता है। ये हमारा एक टिफिन बैग बन के रेडी है जो हमने पुरानी जीन्स में से बनाया है। मैं इसमें आपको अपना टिफिन रख के भी दिखाती हूँ।
तो ये देखिए, इसमें टोटल नीचे की साइड में तीन डब्बे आसानी से आ जाएँगे। ऊपर पानी की बोतल, छाछ की बोतल आप रख सकते हैं। ये देखिए, और ऊपर और भी स्पेस है इसमें तो और भी आप कुछ रखना चाहे तो इसमें रख सकते हैं। और अगर आप इसमें कोई और चीज़ स्टोर करके रखना चाहते हैं तो और चीज़ें भी स्टोर करके घर में भी यूज़ कर सकते हैं। इसे आप नए कोई कपड़े से स्टिच करना चाहते हैं तो यही नाप का आप स्टिच करके भी इसे बना सकते हैं। इस तरीके से बनाना बहुत ही आसान है और फिनिशिंग भी अच्छी तरह से आती है। आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा। लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूले। तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। जय भारत, जय हिंद।